नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उमीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे मैं अपने चैनल एक्जाम अपडेट में आपका स्वागत करता हूँ और आज हम आपके लिए बहुत ही जादा इंपोर्टेंट अपडेट लाए हैं जिसके बारे में आपको पता होना बहुत ही जरूर ही है तो ये अपडेट जो है वो इंडियन पोस्ट आफिस के बारे में है जिसमें कि एक लाग से जादा नई भरती जारी हुई है अधनी सूचना जारी हुई है जिसमें ये बताया क्या है कि एक लाग से ज़्यादा नई भर्तियां इसमें होंगी और इसमें जो पद होंगे वो पोस्ट मैन, मेल गार्ड, MTS के पद होंगे तो इसमें जो चैन पर क्रिया रहेगी, सेलेक्शन की प्रोसेस, योगिता क्या होनी चाहिए, उम्र क्या होनी चाहिए हम आपको इसमें पूरी जानकारी प्रवाइट कराएंगे, और साथ में ये भी बताएंगे कि जो पेपर होगा, उसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट पूछे जाएंगे तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आगे आने वे अप्डेट आप तक पहुंच जाएंगे तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं देखिए, अगर बात करने पोस्ट मेंड की अगर पोस्ट मेंड की योगिता देखी जाएगी, तो वो देखी जाएगी, बार भी बार भी पास देखी जाएगी ठीक है वहला अगर आप postman के पद पे apply करना चाहते हैं तो आपको बार भी plus होना चाहिए pass होना चाहिए qualify होना चाहिए और साथ साथ में आपके पास computer का भी knowledge होना चाहिए ठीक है computer का भी knowledge पुछा जाएगा और इसमें जो age की limit रहेगी जो age limit रहेगी वो रहेगी आपकी 18 से 27 ठीक है और जैसे की general में यह होती है 18 से 27 और जो age का relaxation रहेगा ST है SC है इन category में आप जानते हैं 3 से 5 साल तका age relaxation होता है तो उन्हें यह age की जो relaxation की सुब्धाय मिल जाती है तो अगर अब इसमें हम बात करें MTS के परत्पे तो MTS में जो आपकी योगिता देखी जाएगी MTS में जो आपकी योगिता देखी जाएगी वो देखी जाएगी 10 भी पास ठीक है 10 भी पास देखी जाएगी साथ-साथ में आपकी जो age होनी चाहिए वो होनी चाहिए 18 से 25 आप यह देख सकते हैं कि postman जो age थी उसमें 18 से 27 थी और इसमें age जो देखी जाएगी वो आपकी होनी चाहिए 18 से 25 और साथ में आपके पास जैसा कि आप जानते हैं computer का भी knowledge होना चाहिए प्लस जो कि आपके लिए निवार रहा है और जैसा कि अब बात करें mail guard के लिए तो mail guard में जो आपका सब यह योगिता रहेगी या age जो रहेगी वो सेम एज किसके तरह रहेगी MTS की तरह है जो MTS की है वही mail guard की योगिता रहेगी जैसे कि आप 10 भी पास होना चाहिए आपकी जो age होनी चाहिए 18 से 25 होनी चाहिए प्लस computer का knowledge होना चाहिए ठीक है और हम अब चलिए बात करते हैं कि इसमें जो exam होगा उसमें कौन कौन से ऐसे syllabus हैं जिससे question आएंगे तो आपको उसकी तैयारी करने में आसानी रहेगी और आप उसकी तैयारी करेंगे तो आप इसमें आप job पा सकते हैं इतना अच्छा मौकाया है यह देखिए अगर subject की बात की जाए अगर subject की बात की जाए तो इसमें देखो एक होगा English English से पूछी जाएगी ठीक दूसरा math, math question होगे और आपसे reasoning भी पूछी जाएगी साथ साथ में gk भी ठीक है जैसा कि आप यह देख सकते हैं कि इसमें subject पूछे जाएं English, math, reasoning और gk यह चार subject हैं जिनकी आप अच्छे तरीके से इससे पढ़ाई करिए कि इसी से related सब question पूछे जाएंगे और उमीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक करिए सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब इसलिए जरू कर लिजे कि आगे आने वाली जो अपडेट है नोटिफिकेशन हैं आ आप तक पहुचा सकें और आपको जल से जल मिल सकें धन्यवाद